हेलो दोस्तों सुभागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रेट पहल सुरतुल में मैं हूँ आपका दोस्त अतुल गोयल आज हम बात करेंगे फिर से टाइटन की टाइटन जो की नीचे के लेवल से फिर से रिकावर होता हूँ नदेर आ रहा है तो क्या ये रिक सपोर्ट था यहां ब्रेक आउट किया सटों इन लेवल के आसपार चॉरूर पहुंचता हूँ नदेर आया बाट उपर के लेवल से देखिए यहां पर जो इसने निया चैनल बनाया था नं लेवल के ऊपर ही चैनल आ गया और पहले ब्रेकडाउन देने के बाद बिलकुल जो है अब निचे के लेवल जो ये पहले का रिजिस्टेंस लेवल था उसी के उपर फिर से रिजिस्टेंस फेस करता हूँ नदर आएगा क्योंकि ये सपोर्ट बन गया था बट इसको ब्रेक किया आप रिजिस्टेंस की तरह काम करेगा अगर इसके बीच की एक लाइन हम ड्रो करें तो इस टाइब से आपको दिखाई देगी और स्टोक जो है अभी इस लाइन के नीचे ही काम करता हूँ नजर आ रहा है इसको हम देखते हैं थोड़ा साथ डेली चार्ट के उपर तो डेली चार्ट पर देखिए स्टोक इस टाइब से दिखाई देगा ज यहां पर जब breakdown दिया तो इस लेवल के आसपा सपोर्ट लेता हो नदर आया अब देखिए क्या हो रहा है डेली चार्ट के उपर कि बिल्कुल एक अच्छा सपोर्ट इसने यहां लिया है बिल्कुल अगर आपको इस सपोर्ट के आसपा सटोक मिलता है तो बिल्कुल अकमूलेट करना चाहिए उपर के लेवल पर यहां पर एक रिजिस्टेंस फेज कर रहा था जैसे मैं भी लाइन ड्रो की थी बिल्कुल उस जो रिजिस्टेंस था उसको यह स्टोक ब्रेक आउट कर चुका है यानि कि यह जो हाई था 22 रपे का उसको ब्रेक करके स्टोक उपर फिर से किसी मार्किट करेक्शन 22 को ब्रेक करके निच्चे की तरफ जाता है तो स्टोक अगेन इसी के उपर सपोर्ट लेता हूँ नजर आएगा बट उपर के लेवल पर इसे तेई सो बीस रपे को ब्रेक करना जुरूरी है इस टाइम पर एक अच्छा ब्रेक आउट जुर जुरूरी है 2320 को अगर ब्रेक आउट कर देता है तो स्टोक डेफिनेटली 2480 और 25 के लेवल तक पहुंच सकता है बट कोई भी बड़ी चाल आएगी वह इस लाइन को क्रोस करने के बाद या आएगी आप देख सकते हैं पहले भी इस लाइन को जब इसने क्रोस किया था हम बाद में डिसकस करेंगे तो पहला जो लेवल आपको देखना है 2320 उपर और निचे का लेवल 2200 के आसपास रखना है 2200 को अगर ब्रेक करता है तो स्टोक काफी बीख हो सकता है अगर 2320 को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर फिर से बन सकता है जो च्छी कर चाहिए 60 की लाइन चाहिए ब्रेक नहीं किया और नजर आ रहा है टाइम ले सकता है पेशन्स रखना know टाइम होर्डिंग अपने बढ़ाना होगा और इसको पोटफोलियो में निचिछ regular life completely होग बनाNew रिटन्स बनाके इस टोक दे सकता है, एक अच्छे लेवल्स के उपर मिलता हूँ, नजर आ रहा है, थैंक्यू, धन्यवाद